हेला दोस्तों वेलकम के एक डिज्र गुरुकुल तो आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ एंसाटी बूक के चैप्टर टू पॉलिनॉमिल खेकस टू पॉंट तरी तो आए शुरू करते हैं इस वीडियो की तो आप देह सकते हैं पहला कोशन है मैं आपको बताते है इसमें करना क्या है है इसमें आप Japanese करना क्या है यह जो वैलू सी डे रिक है इन सब को इससे डिवाइड करना है यह जो हो से होगा तो मैं आपको बताता हूँ पहले फेक्टर थियोरम क्या होता है आप इसको फेक्टर थियोरम भी कह सकते हैं रिमेंडर थियोरम भी कह सकते हैं इसमें क्या करना होता है फेक्टर रिमेंडर थियोरम में कि जो वैल्यू दे रहे हैं वहां लिए पहले वैल्यू दे रह तो पहले इसको हम 0 के equal करते हैं फिर आगे मैं बताता हूं करना क्या आपको तो मैंने एक्स प्लस वन लिग दिया है अब आपको क्या करना है इसको पहले 0 के equal करना है मैं आपको बताया था इसको 0 के equal करने के लिए आपको यहाँ पे 0 लिखना होगा और यहाँ पर जो value दे रिखी है वह यहाँ लिदानी होगी x की value आ गई है यहाँ कि 0 equal हो चुका है अब आपको क्या करना है जो मैं आक्सेस 2.2 में बता चुका हूँ मैं क्या करना है आपको यहाँ पर पी यहाँ की polynomial यहाँ पर x की value रखेंगे कोर्शन में क्या दे रहा है एक्स क्यूग प्लस 3x का स्कार प्लस 3x प्लस 1 यह दे रहा है एक्स की value हम यहाँ पर put करेंगे माइनस 1 माइनस 1 का क्यूब प्लस थी प्लस थी प्लस थी होगे माइनस 1 माइनस 1 प्लस वार इसको भी सॉल करेंगे वेट माइनस 1 का क्यूब अब जब इनको भी सॉल्ब करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस 1 तरी की पावर है इसलिए माइनस में रहेगा प्लस यहां पर प्लस होगा क्यूंकि माइनस 1 का स्कार 1 होता है त्री 1 त्री वितन यहां माइनस होगा यहां पर माइनस है माइनस प्लस माइनस त्री प्लस वन आप यहां पर ही देख सकते यहां पर माइनस का वन है यहां प्लस का वार यह इस से कैंसिल हो गया प्लस का थे यहां माइनस का देख यह इस से कैंसिल हो गया तो इसका अंसर हो चुका है अब हम सेकेंड पार्ट पर चलते हैं तो यहां पर सेकंड पार्ट अतार लिया है यहां पर भी कर आपको वही करना है जो हमने यहां किया है पहले तो हमने यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पहले वही निकालना होगा जीरो एक्स माइनस में जाके प्लस में हो जाएगा तो यानिक आपकी ए और वहसे ही करेंगे आपे पॉलिनॉमियल एक्स की जगा वन्वाइट टू कर दीगे वह Win कर देने जो हमने का रहा है वैन्वाइट टू का क्यूद प्लस 3 वन वैट टू का स्कड़ प्लस 3 कि मट्लै टू प्लस 1 अब जब इसे solve करेंगे तो 1 का cube 1 2 का cube 8 प्लस 3 1 का square 1 2 का square 4 प्लस 3 बाइब 3 प्लस 1 इसे भी solve करेंगे 1 बाइ 8 प्लस 3 बाइ 4 multiply हो जाएगा प्लस 3 बाइ 2 प्लस 1 यसे होगे अब जब इसको भी solve करेंगे तो यहाँ पर 1 है इसके नीचे कुछ नीचे आप पर by default 1 ही रहेगा 1 की होता ही ऐसा है तो अब यहाँ पर इसका LCM लेंगे इसका LCM आपका बन जाएगा 8 8 बन जाएगा 8 बन जाएगा अब यहाँ पर इसको multiply करेंगे 1 से तभी जाके 8 होगा उपर नीचे multiply करना होता है ना एक ही number से है तो यहाँ पर होगा 1 इधर multiply होगा 4 कर table में 8 2 बार में आता है plus 3 उपर नीचे एक जैसा multiply होगा 2 plus उपर नीचे एक बाद 4 यानिकी 3 4 plus 1 और यहाँ 8 आजाएगा अब जब इसको भी हम करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा 1 plus 6 plus 12 plus 8 divided by 8 उपर वाला और नीचे वाले कम सॉल्व करेंगे तो यह आपका जाएगा 27 by 8 आंसर यह रा second part का आंसर अब जैसे के आप देश सकते हैं third part में x भी रखा है जब हम इसको जीरो के एक वाल रखेंगे जीरो ही हो जाएगा x के जो वैली होगी हो जीरो हो जाएगा तो हम यहाँ पर polynomial 0 रखेंगे तो फिर यहाँ पर हम जब उसको पूट करेंगे जीरो का क्यूब प्लस थिरी जीरो का हो इस पर प्लस थिरी जीरो प्लस वन जब इसको करेंगे तो साफ साफ दिख रहा है जीरो है तो सम में जीरो जीरो ही मुझे जीरो से कोई भी नमबर multiply करने पर जीरो होता है यहाँ पर बच्चा वन तो यह आपका हो गया answer यहाँ पर ठाड़ा पार्ट भी है वह complete हो चुक है अब आयते हैं फूर्थ पार्ट पर यहाँ पर फूर्थ पार्ट उतार लिये है मैंने इसको भी जीरो के है इक्वाल करेंगे जैसे हम पहले करते हैं प्लस की ि्वल्ट उजीरो कच नहींशपाई मैं उम्यूर्थ हो जैंगो अब यहाँ पर करेंगे कि एक्स की वेली वैटो अ CCTV रखके लिए माइनस पाई का क्यूब प्लस 3 माइनस पाई का स्क्वाइर प्लस 3 पाई प्लस 1 माइनस पाई का क्यूब जो होगा माइनस पाई क्यूब ही होगा प्रैक्ट में लिख दिज्या आप ऐसे लिग दिजिये कोई ये चलते हैं अब यहां स्क्वेर में तो इह इसको डबल होगा तो प्लस में ही कनवर्ट हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपका 3 पाई प्लस। यहां पे भी लिखना स्कृपर किविवा होगा। क्योंकि पाइ का स्कृपर भी हों और यहां पर ठीर दे रात हैं। अब आप देख सकते हैं यह अनलाइक टर्प से स atac इसलिए आगे मिवा शञूद नहीं होगा। तो इसलिए यही जह आपका Cornell हुआ फूर्थ पार्ट भी यहां पर कंप्लीट हो चुका है मैंने या पर फूर्थ पार्ट उतार लिया अब इसमें भी आपको करना है वही इसका जीरो निकालना है यह प्लस टू एक्स इकल टू जीरो एक्स फाइफ उधर जाएगा पॉजिटिव में नेगटिव हो अब आपके आपर पॉलिनोमिल की वैल्यू पूट करनी है जो है माइनस फाइब दू तो यहां वह पूट कर दीजें माइनस फाइब दू क्यूब प्लस थी माइनस फाइब दू का होल स्वेर प्लस थी है कि माइनस फाइब ड़िए माइनस फाइब टू प्लस यह लिख दिया जब आप इससे भी सॉल्फ करेंगे तो माइनس फाइव का क्यूब माइनस वन 25 two का क्यूब 8 हे प्लस on three यह माइनस में प्लस हो जाएगा है इसका स्कैर ट्विटिव two का स्कैर Through 4 प्लस 5 3 जा 15 तो यह माइनस का 15 वह जाएगा और नीचे 2 ही रहेगा प्लस 1 अब जा आप इसे सॉल्ब करेंगे 125 बाइट माइनस का 125 प्लस अब यहां पर सकाथ यहां प्लस आप इसका पता लग रहा है यह तो हम इसका एक यह लिखेंगे कि यह लिखेंगे यहां पर माइनस माइनस 125 लिख दिया प्लस अब यहां पर 75 लिख है यहां यांदि कि यहां पर हम क्या करेंगे 75 प्लस कर देंगे के टू टामस आता है तो टू टामस कर देंगे इसको माइनस 15 तू के टेल में एक फॉर टामस आता है प्लस वन जब इसको भी आप सॉल्व करेंगे तो माइनस 125 प्लस 150 माइनस का 60 प्लस वन जब इसको सॉल्व करेंगे तो यह आपका जाएगा माइनस 27 बाई जो कि आपका आंसर हो गया तो यहां पर कोशन फर्स जो हो कंप्लीट हो चुका है अब बढ़ते हम कोशन सेकंड की तरफ तो यह कोशन सेकंड है आप जैसे देख रहें यहां पर कह रहें कि वैंद फैंडेर Brook Jahren यहां पर यह आपको जोचे करने यह यहां पर भी निकालने 8 मैंड next 아 निकाला रिमेंडेर Всем आप इसलें हमने फेस्ट गोशन हमं यहन में चलिंड करना होँगा क्थ है तो हम यहां पर एक्स मेन करेंड rather करेंगे इक्वल टू जीरो एक्स माइनस ए है उदो जागे पॉजिटिव का ए हो जाएगा तो अब हम यहां क्या करना है पी की वैलुई जी होगी ए होगी एक्से एक्वल टू यहां पर आपका क्या दे रखा है यहां पर पहले ऐसे लिए देता हूं एक्सक्यूट मिनस ए एक्स्ष्वार प्लस से एक्स मानस ए तब यह आप आ वैल्युट कर दीजिये एक्यूब माइनस ए एक्स्वार प्लस दो सिξ ए मानस ए एक्यूब कर देख अपकर दो ए है Has इसमें एक value है A की जो है power two है यहां पर दूसरा अला A जब उसमें जुड़ेगा तो 6a में से a जाएगा तो यह हो जाएगा आपका 5a तो यानि कि यह आपका जो है यह आगया आपका answer यहां पर आपका question second है complete हो चुका है अब चलते है question third की तरफ तो question third है वो क्या करें कि check whether x plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x यहां पर क्या बताने कि जो x plus 7 plus 3x है वो क्या factor है इसका इसको भी वैसी करेंगे पहले 7 plus 3x का में 0 find out करना होगा तो हमने यहां पर इसको 0 के सामने लिख दिये अब यहां पर 3x लिखेंगे तहां पर plus में जाकर minus का 7 हो जाएगा x यहां पर 3 multiply में जाकर divide हो जाएगा minus 7 by 3 यह आ गया इसका 0 अब आपको यहां पर भी वही polynomial scholar put करना है तो यहां पर x लिख देता हूं इक्वाल तो यह जाएगा आपका 3 x cube plus 7 x value put करेंगे मैं x की minus 7 by 3 equal to 3 minus 7 by 3 का cube plus 7 minus 7 by 3 यह लिख दिया आपने अब आप जाएगा इसको sub करेंगे तो माइनस है तो माइनस है क्योंकि जो है वो पावर ओड है तो यहां पर माइनस 7 है जब माइनस 7 का cube करेंगे minus जो जाएगा minus 3 4 3 cube 27 plus minus 49 divided by 3 जो जब इसको sub करेंगे 3 और यहां पर 27 है जब 3 और 27 कटेगा तो 9 आजाएगा तो यह अपका हो जाएगा minus 3 4 3 divided by 9 minus 49 by 3 अब आप यहां पर डारेक्ट दे सकते हैं माइनस माइनस है यह प्लस जाएगा यानि कि कटेगा नहीं तो यानि कि यह जाएगा 0 के equal नहीं है तो यानि कि आप यहां क्या कह सकते कि 9 7 plus 3 x is not the factor of 3 x cube plus 7 x इसी के साथ हमारे जो एक्सस 2.3 वो complete हो गई है वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में जो भी बताएगा अच्छी लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब का देदेना वीडियो को लाइक भी कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में